तो असलाम लीक्म स्टुटेंट तो आज हमारा टापिक है what is input, what is the use of input devices and list out different types of input devices तो सबसे वहले हमारे पास है input, input की definition है कि anything given to the computer is known as input such as data or instruction यानि कि आप computer को जो भी चीज़ दो होगे वो हमारे पास input होगी चाहे वो data हो या कोई instruction हो, तो दो तरह से आप computer को input दे सकते हो, एक होती है direct input और एक होती है indirect input तो direct input में हमारे पास जो data होता है वो directly computer के पास चाता है, यानि कि जब आप एक device से data अंडर करते हो तो वो directly computer के पास चाता है दर्मियार में कोई दूसरी device नहीं आती है, उसकी example है कि जैसे आप माइक में बोलते हो, तो वो जो माइक होता है तो direct आपके आपके आवाज computer तक रहे जाता है, और इसके लिएक जाता है और इसके लिए इसकी example है, स्कैनिक डिवाइस है, डिजिल कैमरा है, माइक्रोफून इंटरेक्ट इंपूट में किया चीज़ है, इंटरेक्ट इंपूट में एक intermediate, यानि कि दर्मियार में एक डिवाइस होती है, जो कि इस सारी मसले को handle कर रही होती है, जैसे कि कीबोर्ड है, कीबोर्ड से जब आप data एंटर करोगे, या माउस से आप data एंटर करोगे, तो computer को नहीं पता मेरे पास कौन सा बर्ड आ रहा, वो दिर्म्यार में एक डिवाइस होगी, वो आपकी RAM या कोई भी जो उसको समझाएगी, कि यह थमारे पास क्यों सी command आई है, आगे input devices आगी, तो input devices हमारे पास एक hardware component होता है, जो के use होता है, computer करने data जा instruction एंटर करने के लिए, input devices take data instruction from user and convert it into understandable by the computer, अब होता गया, device वो यूजर से data लेती है, यानि आपकी data अंटर करोगे, अब computer नहीं इसको अंटर साथा, computer उसको convert करेगा digital form में, then वो उसको समझेगा, अब फिर वो computer को देगा, अब इसमें हमारे पास keyboard, pointing devices हैं, source data, entry device, सबसे पहले हमारे पास है keyboard, तो, keyboard क्या होता है, describe enhanced keyboard and its segments, तो keyboard, keyboard सबसे ज्यादा यूजर होने वारे हमारे पास input device है, data is mostly entered using keyboard, वो आपका data mostly आपका keyboard के थूँ ही एंटर करते हो, और जो button होते हैं keyboard के अबर उन पर हम keys कहते हैं, standard keyboard contains over 100 keys, एक जो आपका normal keyboard है, उसकी सोब से ज़्यादा उसके उपर button होते है keyboard contain numeric keys, alphabetic function keys and special purpose keys, a standard keyboard is normally card quality, quality keyboard होते हैं, अगर आप देखो, आप मोबाइलों का भी keyboard हो क्यों से start हो रहे हैं, this is because first six keys on rows, later on these keyboards are QWR, TY, तो आज़े इसके main parts आपके keyboard के, सबसे पहला जो पार आपका होते हैं, function keys, function keys में हमारे पास अगर आप keyboard, यह आपके सामने keyboard की एक diagram बनी हुई है, तो अगर आप यह, यहां से F1 से F12 तक यह जो ही है, हमारे पास function keys हैं, और यह different functions perform करने के लिए use होते हैं, different software के उपर depend कर रहे होते हैं, अगर आप यह चीज़ आप करके देहना practical, अगर कोई भी software open किय आपने, आपने VLC for example, तो अगर आप F1 प्रेस करोगे तो वो उसके बारे में सारी help open कर देगा, आगर main keyboard आगा, यह सारा जो चीज़ है, यह सारी जो चीज़ है, यह main keyboard है, यह वाले, तो main keyboard यह ऐसे है, जैसे एक typewriter होता है, typewriter आपने देखा होगा है, अब भी यूज होती है जो कि अदालतों में, कोर्स में, कचारियों में इस तरह के device यूज हो रही होती है, it also contains some special keys, इसके अदर special keys भी होती है, जो कि डिफरेंट असराद, डिफरेंट effect करती है, आप जो भी लिख रहे होगे, अगर key enhanced keyboard, key enhanced keyboard से मराज़ है कि एक ऐसा, अगर जो normal keyboard थे, वो यहां तक होते हैं यहां तर, अब जैसे ही यह चीजें, यह keys साथ enter हो ही है, यह वाले, तो यह हमारे पास, इन्हांस keyboard आगे हैं, यह keyboard को बढ़ा दिया गया है, सबसे, अच्छा जी, अब keys आगी, escape की है, ESC की है, ESC की है, ESC, इसका मतलब भी होता है, आप जो भी काम कर रहे होगे, ज caps lock की है, caps lock की को हम toggle की भी कहते हैं, इसका मतलब यह होता है, अगर आप, अपने कोई भी text लिख रहे हो, तो वो अगर, small ABC में लिखा जा रहा है, small alpha bet में लिखा जा रहा है, तो वो उसे, बड़ी alpha bet में लिखना शुरू कर देगा, तो यह हमारे पास caps lock की का काम होता है, tap की, जाली tap की क्या काम करती है, cursor को आगे move करती है, five spaces, five spaces आगे move करती है, ऐसे shift की है, shift की जो है, यह दूसरी keys के साथ मिलकर, यानि कि आप shift प्रेस करके कोई और south button प्रेस करेंगे, तो वो different काम होगा, different function पर फाहम होगे, control keys, control keys का भी यही काम है, वो भी दूसरे buttons के साथ मिलकर क करती है, जैसे का अगर आप control O करते हो, तो वो open करती है, control से S करते हो, वो से save करता है, alt keys, alt keys जो है, यह भी इसी तरह दूसरी keys के साथ ही मिलके different काम करती है, जैसे अगर आपने computer बांद करना हो, तो आप alt plus F4 press करते हो, alt F4 press करो तो आपका computer बांद हो जाता है, backspace काम करती है, जैसे कि अगर आप में लिखा है, तो लेट साइड से a correct delete करते ही, जैसे अगर आप मैसे लिखते हैं, तो आप क्रॉस कावर नहीं है, backspace प्रेस करते हो, तो उसको पीछे की तरफ लेगी जाती है, enter की क्या आप करती है, enter की यह गाम करती है, वो आपके cursor को next line में लेगी यह सबसे उपर, right side पर भी होती है computer के, यह उपर भी होती है, keyboard का sorry, right side पर भी होती है, और उपर भी होती है, numeric keys में one, इसके लाब है यह end, page down, page up की keys है, यह keys क्या गाम करती है, यह आपके page को नीचे, यह additional keys जो है, arrow keys, arrow keys क्या होती है, arrow keys होती है, हमारे बाद, जो arrows बने होती है, जिन से आप games वे खेलते हो, insert, delete home, यह चीज़ वो है, जो कि different काम कर रही है, insert से आपकी चीज़ शामल करते हो, delete से delete करते हो, home से, home से क्या होता है, home से, अगर आप एक file नम लेगे, आपने document खोली ही है, और आप वो उसके 50 सफ़े पे हो, जब को एक page मीचे लेगे जाएगा, print screen, आपको screenshot लेने के लिए, scroll log, scroll log क्या काम करते है, जैसे यह scroll है, यह scroll किया जा रहा है, यह scroll कर रहा है, तो scroll क्या करेगा, वो आपको, अगर आप इसको press कर दो, तो वो आपके इस चीज़ को scroll नहीं होने देगा, और यह सिरफ different software में काम करता है, उसके बाद हमारे पास pause और break की, pause और break की क्या करती है, वो आप, यह जो space का बड़ा button होता है, इस से आप कोई भी movie को रोकते हो, चलते हो, तो यह हमारे पास यह काम करती है, next one, इन्शालला पढ़ेंगे जी, pointing devices हमारे पास क्या होती है, thank you.